तो आईए आज हम ये लोकी से बहुत ही टेस्टी नास्ता बना कर तयार करेंगे जो बड़ों को तो अच्छी लगेगी बच्चों को भी बहुत अच्छी लगेगी वैसे तो बच्चे लोकी खाते ही नहीं है लेकिन इस तरीके से अगर हम नास्ता बना कर देंगे तो बच्च बारिक कटी हुई प्याज लिए हरा धन्या लिया है और अधरक लैशन का पेश्ट लिया है तो आए बनाना शुरू करते हैं लाउकी का बहुत ही टेश्टी नास्ता इस लोकी को हमने अच्छे से पानी से धूल कर साफ कर लिया है अब हम इसको इस तरीके से चिलने से छील कर इसका चिक्का उतार देंगे देखिए इस तरीके से अच्छे से हमने चील लिया है अब इसका ये आगे बीचे का पार्ट अटाकर इसको दो पार्ट में डिवाइट करके इसके हम कद्दू कस कर लेते हैं तरीके से बारीक वाले ग्रेटर से ग्रेट करेंगे उसके तारीके रयार लोकी को ग्रेट कर लिया अब इसका फ़या है और इसको आटे में हम पूछ सूखे मसालों में लाते हैं इसको भी हम दालेंगे झाली जिए एक भी आज्माइं दालेंगे, तो भी हम धोड़ी साथे, डालेंगे चाहिए, तो और चाहिञे, पूसली मेथी, भी सी तरीके से लाटे मेधी, दालेंगे शीर पाउडर है जीरा पाउडर हम चूर पाउडर कि अर्फ़र दाल रहे हैं मेति का पाउडर अगर आपके पास नहीं है तो आप खड़ी मेति डाल मेथी को पाउडर डाला है और यह उटी हुई लाल मिर्च डाल देंगे इसमें आप इसमें हरी मिर्च भी डाल सकते हैं लेकिन हमने आपर कुछ पीटी हुई लाल मिर्च डाली है थोड़ा सा हल्दी पाउडर गरम मसाला नमक एक चमज नमक आपने टेस्ट को कर रही है और इसको कम या जादा भी कर सकते हैं अगर आप प्याज नहीं खाते हैं तो आप इसको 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 कर सकते हैं आपा हर्या गरिवा दाणिया अब इन सारी चीजों को मिक्स अक्षे से परंब है और इसमे डाल दें के दो चमज तेल थोड़ा सा ही लालेंगे ज्यादा डालने के जोगत नहीं है रेकिता हैं नहीं कम तेल में बनाएंगे नश्ता अच्छे से मिक्स कर लिया है अभी लुखी जो ने रखी है इतनी देर में इसका सारा पानी निकल गया है अब हम इसके इसके बाद इसी आटे में इसको मिक्स कर देंगे कि अब आटे अब डी इसके सारा पानी निकल गया है अब यूए नि कर लेंगे अब नहीं हो में डाल दिया है मिक्स कर लेंगे बड़े बड़तन में ट्रांसपर कर लेते हैं अच्छे से इस तरीके से मिक्स कर लेंगे पानी बड़ारे डालने के जोब नहीं है लौकी है इसमें नमक भी पड़ा है तो इससे सारा पानी इसमें छूटेगा और इस आप इसमें रख को कहता है इसमें अच्छे से मिक्स कर लात अकर मिक्स में ख्याए का छाहिए इसमें पानी डाला है लुकी afar लुकी है रही इसलिए आटा डाला है यहूं का आटा है आप इसमें आदा मैदा आदे आदा आटा भी डाल सकते हैं जो आपकी इच्छा है आपको डाल सकते हैं लेकिन हमने यहां पे सिर्फ आटा डाला है देखिए बनकर तयार है अब हम हाथों को साफ कर लेते हैं उसके बाद इसकी लोहीं बटात ईसाफ कर लिया है इस हाथों को में लगाएंगे थोड़ा सब लिल्कुल तेल जैसे हाथ को चिकना हो जाए हो आप मेरे और इससे हाथों को चिकना करके इस नहीं सरी के चोटी चोटी लोई लेकर इस तरीके से इस तरीके से तयार कर लेंगे आपको मि ez में बना सकते हैं गोल लंबे जोकोड कोई भी सेब persuasion कर लें हमिरें इस तरीके से इंपोचें कर दो अंदोben कर दों सकते हैं इस तरीके से होल कर ला ने 비ूंद आप किसी भी जेप में बना सकते हैं इसको इस तरीके से भी बना सकते हैं आपको जो इच्छा हो आप उस जेप में बनाईए इसको इस तरीके से हम सारे बना कर तयार कर लेंगे के-वह कर लिया है अब हम इसको भाप में पकाएंगे उसके लिए झाल कि असके लिए हमने यह भगौनई में पानी कहूलने के लिए रखा है उसमे चैली रखते हैं और इसी वे पानी आप खोलने लगा है लग पहले से रख दिया था तो देखे इस चंणी में हमने वे तेल हलका सा लगा दिया है जिसे अनास्ता मारा चिपके नहीं और इसमें इस तरीके से रखकर हम इसको भाप में लगब 20 मेर तक पका लेंगे पाणी में अच्छे से उबाह ला रहा है हमने रख दिया रखते रहे हम जब पानी में अच्छे से उबाह लाने लगए तभ ही आप इसको रखे और एक बार में जितने रख पाएं आप उतने रखें बाकी आप बाद में पका लीजिए इस तरीके हमें सारे रख दिये हैं अर्ट आप आप हने से खलनी से डखकर लगग 10 मेट पका लें गे उसके बाद पलटकर दूसरी साइड आप पाएंगे देखें हमारे नास्ते पकते हुए दस मेट हो गया है आफ हम इसको खोल कर चेक कर लेते हैं और इनको पलट देते हैं इस तरीके से पलट कर दूसरी साइट से भी पका लेते हैं देखिए हमने सारे पीसे पलट दिये हैं अब हम इनको डग कर दूसरी साइट से भी 10 मह तक पकने देगे 10 मिनट से हम दूसरी साइट से भी पका लिया है अब हम इसका अब था्याइम खोल कर डूसरी से चेक कर लेते हैं कि देखिए बलकुल बनकर तयार हो गया है नास्ता मारा हम इसको इस तरीके से काट कर चेक कर लेते हैं बलकुल भी अच्छा है बनकर तयार हो गया है देखिए इसको चेक करने का अच्छा तरीका इस तरीके से इसको डाल कर देखेते हैं नाइफ को अग्दम साप निकल रही ह इसका मतलब यह नास्ता मारा बनकर तयार हो गया है अब हम इनकाल लेते हैं प्लेट में इस नास्ते को आप चाहें तो इसी तरीकी सर्व कर सकते हैं नहीं को अगर हम थोड़ा सा तड़का लगा देंगे उनका टेस्ट और भी बढ़ जाएगा वाई इस पर तड़का लगाते हैं देखें तड़का लगाने के लिए लिए एक तबा तबह में डालेंगे थोड़ा सा देसी गी आप चाहें तो इसमें डाल सकते हैं यह हम इसमें डाल देंगे ही और राई आदा चंबा अधर करी पत्ता और यह कटी हुई हरी हुआज़ें कि अपना नासा रख देंगे और इसको अलका सप्टाई कर लेंगे इसके गुमाते हुए इसको प्राई कर लेंगे अलका सप्टाई आप चाहिए तो इसके पीसे भी कट करके प्राई कर सकते हैं अब यह कर दो कर दो तक दो तक प्राई कर दो डाई कर दो तक दो उना सब्सक्राई कर दो तो और इसके प्लेम को अमने बिल्कुल रही रखाए ताक यह जले लेंगे कर देंगे कर देंगे कि आपने देखा यह कम तेल में बन कर तयार हो गया दिनावा एली हेल्दी रास्ता हो भी लोपी से जो कि बच्चे बिल्कुल तोड़ो के खाएंगे इसको अंगे इसको बन कर देते हैं और इसको सब्सक्राइब करने करें निकाल लेते प्लेट में देखें बन कर तयार है मारा यह लोकी का बहुत ही टेस्टी और हिल्दी नास्ता आप इसको जरूर ट्राइब और मुझे में कमेंट बॉक्स में और वेल आइकन दबाएए टेस्टी कुकिंग वीडियो सबसे पहले देखने के लिए